नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं फिर से आपके लिए एक नई audition की जानकारी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए Mr India 2020 के audition की डिटेल लेकर आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Mr India 2020 के audition शुरू हो चुके हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसकी पूरी डिटेल दी गई है कि कैसे अप्लाई करना है और कैसे रजिस्टर करना है। इसके अंदर अप्लाई करने के लिए हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होंगी, यह भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए जान लेते हैं कि हमें किन-किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले हमें यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ेगी, जिसके स्थान पर हम पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस भी दे सकते हैं। पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी भी होनी चाहिए। साथ में अनमेरिड हो आप, इसका एफिडेविट आपको बनवाना होगा। इसके लिए आपको सौ रुपये के स्टाम्प पर अपना अनमेरिड का एफिडेविट बनाना होगा। इसके साथ ही आपको डॉक्टर के द्वारा दिया गया फिटनेस सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा। और सबसे लास्ट यहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में दिया गया है कि आपको थ्री फोटोग्राफ चाहिए, एक तो मिड की, एक क्लोज़अप की और एक फुल लेंथ की, और सभी हाई रेजोल्यूशन में होनी चाहिए। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस audition के लिए। तो दोस्तों, इसमें हाइट मांगी गई है 5.7 इंच और उससे आगे के लोग। उम्र मांगी गई है 18 से 25 वर्ष। इसके अलावा इसमें मैरिड, सिंगल और अनमेरिड भी audition दे सकते हैं, ऐसा लिखा हुआ है यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। और आप भारतीय नागरिक होने चाहिए, आपकी नेशनलिटी भारतीय होनी चाहिए। और यहाँ पर यह भी दिया हुआ है कि इसके audition लगभग छः शहरों में हो रहे हैं, मुंबई, कोलकाता, जयपुर, चंडीगढ़, बेंगलोर और दिल्ली। तो दोस्तों, आइए आपको अब इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिखा देता हूँ। तो सिंपली रजिस्टर के बटन पर क्लिक करना है।
तो ये खुल रहा है, वापस से कोशिश करते हैं। ये देखिए, इसके audition के लिए वेबसाइट खुल गई है। देखिए, आप देख सकते हैं Mr India 2020 और सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। <coughs> आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन सारी भर देनी है, जैसे नाम, date of birth, age, height, वज़न, शहर, पता, कॉन्टैक्ट डिटेल्स और अपनी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर देनी है। यहाँ पर दिया भी हुआ है कि क्लोजअप फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी है, मिड फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी है और फुल लेंथ फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी है। इसके बाद आप सभी टर्म्स एंड कंडीशन ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है और इसके बाद आप audition के लिए रजिस्टर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा कोई भी सवाल रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फ़िलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।